पर तर्ड जबास की घार में हमने त्रे करेंगे ऑंडभ यह वोनीस दूनेट क्लास में हम ने युनियbtlillas प्रे ट्री एंड मेगनेटिक सस्टार्ट्रन्द विश्टार्ट सेके अधनÁं आज का topic है हमारा current, power and energy इसके बारे में आज हम study करेंगे तो देखिए सबसे पहले हम start करते हैं current के बारे में current मतलब electric current electric current का होती है? charges का flow एक जगे से दूसरी जगे पर मतलब एक जगे से दूसरी जगे में जो charges flow हो रहे हैं उस amount को हम कहते हैं electric current और इसकी unit जो होती है वो ampere में measure की जाती है ampere, एक ampere का मतलब होता है एक कुलाम पर second मतलब हम जो कह रहे हैं charges का flow तो जो rate है charges की, charges का होते हैं आपके कुलाम में और जो time है वो second में हो गया है तो charges का जो flow है उसे हम कहते हैं electric current अब यहां पर हम जैसे बोले हैं कि electric current जो है flow of charges का flow है तो हम यह भी कह सकते हैं कि electric current is the flow of electron electron का flow भी है तो electrons यहां flow हो रहे हैं that means जो charges है वो motion में है static नहीं है, मतलब रुके हुए नहीं है, motion में है तो इसे हम electric current को यह नहीं कह सकते हैं कि static electricity होती है, यह क्या होती है? moving electricity, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि electron जैसे move करें negative से positive की तरफ दो तरीकी charges होते है, एक negative charge और एक positive charge, तो electron का जो flow हो रहा है, from negative to positive, यहाँ पे हम देख सकते हैं तो यह static electricity नहीं है यह moving electricity है अब current की बात करें, तो current देखो दो तरीकी हो गई, direct current जिसे हम DC current कहते हैं, और एक होती है alternative current जिसे AC current कहते है direct current का मतलब होते है कि जो electrons का flow है, सिफ एक ही direction में हो मतलब electron का direction जिसे negative से positive, एक ही direction में चल गई है जिसे battery हो गई, flash light batteries हो गई, photovoletic cells हो गई इन में, और जो alternative current होती है, उसमें का आता ही जो electron का flow है, वो मतलब जो charges का flow है, वो दोनो direction में है, हो सकता है जिसे generator का example है हम, तो north to south pole हो रहे हैं, कभी south to north pole current flow हो रही है, तो यह दोनो direction में जब current का flow हो रहा है, उसे हम कहते है, alternating current right, और direct current मतलब यह की direction में current flow हो रही हो, बतलब, जो alternative current है ना, वो time के साथ direction भी change हो रही है, magnitude भी change हो रहा है, और direct current जो है, वो time के साथ fix है, बतलब, एक ही direction में flow होगी, तो वो होती है हमारी direct current, अब जैसे हम कहरे हैं, कि electric current है, वो electric charges का flow है, यह हम कहरे है, electrons का और कि एक कुलाम को यहां पर यहां पर क्या है चार्जेश और टी का क्या है यहां पर टाइम तो यह तरह से एक scalar quantity है और इसकी जो ऐसा ही units होती है यहां पर हम जो equation है आई बराबर q by t इससे हम लिख सकते हैं कि इसकी जो unit है कुलांब पर second होगी या फिर हम इसे ampere भी कह सकते हैं तो एक ampere का मतलब क्या होगे एक कुलांब पर second और electric current को जिस device से measure किया जाता है उसे ammeter कहते हैं और यह जो current फ्लोव होगा और इलेक्रन का flow कहा होगा negative charges से positive charges में तो यह होती है हमारे electric current अब यहां पर यह एक circuit में भी देख सकते हैं एक battery लग रही है एक connection होने चाहिए complete circuit होना चाहिए तभी current का flow होगा अधर्वाइस current का flow नहीं होगा और जब यह close circuit होगा that means हमने जिसे last class में बढ़ाता है कि एक voltage वोल्टेज होती है और एक potential difference होती है potential difference कौन से circuit के लिए close circuit के लिए और voltage कहां के लिए होता है ऑफनर circuit के लिए क्लोस सरकीट मितलब complete circuit होना चाहिए close means वहां पर क्या होता है potential difference तो current कहां flow होगी जहां पे potential difference होगा जब यह condition दोनों मिल जाए मतला circuit का complete circuit होना चाहिए close circuit होना चाहिए, potential difference होना चाहिए तो फिर electron का movement होता है means तब हमारी current flow होगी यहाँ पर जैसे अब आप देख सकते हों कि circuit close होगया तो अब यहाँ पर क्या है यह battery का terminal है positive तो current तो flow होगी हमारी positive to negative electron का flow कहा से हो रहा है यह negative से positive की तरफ तो इस तरह से कि हमने electric current के बारे में पढ़ड़ा तो electric current में एक बार वापिस revise कर देती हूँ आपको electric current क्या होती है charges का जो flow है वो कहलाती है हमारी electric current यहाँ पर दूसरे शब्दों में electrons का flow और इसकी जो direction होती है electric current की वो opposite होती है electron से, जैसे electrons का flow होगा negative to positive तो charges हाँ और current का flow कहां से होगा positive to negative clear और दो तरह की पड़ी हमने direct current और alternating current direct मतलब DC current और alternating मतलब AC current और इसके लिए current का क्या जरूर है circuit close होना चाहिए और there must be a potential difference तो यह थी हमारी current current एक scalar quantity है इसे किस से measure किया जाता है ampere में और जिस device से measure किया जाता है वो कौन से होती है ammeter clear तो अब हम next topic पड़े है work के बारे में क्योंकि अब हम power और energy के बारे में पड़ेंगे तो उसमें पहले हमें work पता होना चाहिए work क्या होता है work जो होता है work is defined as a product of net force acting on a body and the distance move in the direction of force means क्या हुआ आपका work जो होता है वो force जिसी कोई object है उसके उपर हमें force लगा रहे है तो जो net force लगा रहे है वो और into me जिस direction में force लगा रहे है न वो distance कितनी है तो distance into force वो कहलाता है हमारा work और इसकी जो units है वो होती है joule में क्योंकि यहां पर क्या हो गया एक जूल क्या हो गया force को किसे रहे इड़सर करते है हम newton में और distance है अगर meter में या second मतलब centimeter में उससाब से तो one newton meter कितने के equal हो गया एक जूल के तो अगर newton को force को kilogram meter भी लिख सकते kilogram meter per second तो फिर क्या हो जाएगी इसके unit हो जाएगी kilogram meter square और second square ठीक है तो work क्या हो गया हमारा force into distance अब next रहे है power power क्या होगी जिस जो work है उसका क्या rate है जिस rate पे work किया जा रहा है power is the rate at which work is done तो इसमें हम लिख सकते है power बराबर से work divided by time तो work क्या था हमारा जैसे जूल में था है ना जूल में हम क्या जैसे अभी हमने पढ़ा sorry एक second बढ़ा problem होगी एक second कीजी हाँ हमने अभी क्या बात करें थी जिससे हम इसकी बात करें थे work वर्क क्या था force into distance जूल का बत्र क्या था न्यूटन मीटर अब हम बात करें पावर की तो पावर क्या है हमारे यहां पे work वर्क divided by time ठीक है तो वर्क क्या हमारा force into distance है तो हम यहां पर लिख सकते हैं P बराबर से W upon T और W क्या है FD तो FD divided by T यह लिख सकते हैं next topic है हमारा energy energy का मतलब क्या होता है ability to do the work मतलब किसी काम को करने की ability उसे क्या कहते है हम energy right work क्या था हमारा F into D force into distance फिर power क्या थी हमारी force into distance divided by time energy क्या है energy is defined as the ability to do the work मतलब किसी काम को करने की ability उसे हम कहते है energy right तो energy ना दो type क्यों होते है there are two type of energy one is kinetic and another is potential kinetic का means होता है motion मतलब जो मतलब moving right मतलब motion हो रहे हैं शहां पर और potential का मतलब होता है stored तो तो तरीक एनरजी होगा एक kinetic energy और एक stored energy ठीक है इन energy की बारे में भी हम पढ़ेंगे और energy की जो unit है वो क्या होती है वो भी जूल ही है right क्योंकि एक तरसे power ही है वो वर्क ही एक तरसे मतलब two type जो energy जैसे हम कह रहें जो अभी हमने बताया था कि ability to do the work तो वही होगे हमारे से जो हमारी work की जो unit है वही होगे हमारी energy की तो जूली हुआ तो जैसे हम कहा रहें एक जूल बलावर से एक kilogram meter square और second square ठीक है next जो kinetic energy है दो तरीकी होती है एक होती है मतलब जैसे हम कह रहें कि kinetic energy is the energy of motion है ना तो दो तरीकी थी kinetic energy और एक potential energy kinetic energy मतलब जो motions की जो energy है मतलब जो काम कर रहे है हम मतलब motion हो रहा है जिसमें उसकी जो energy है वो kinetic energy होती है और इसकी जो quantity यह भी एक scalar quantity है और इसे हम लिख सकते है half mv square यह इसका formula बहुत important है तो यह आप चरूर ध्यान रखना kinetic energy होती है half mv square यह m क्या है mass है ठीक है मतलब और v क्या है यहां पर यह है voltage है तो half mv square potential energy होती है जो stored energy होती है जैसे मालो एक spring है उसको हम compress कर रहें तो जो compression हो रहा है compressed spring वह होगी stored energy जो होगी इसमें compress होगी पड़ी है तो वह होगी इसमेंचे energy वह potential energy होगी ठीक है और मतलब जो position जो change हो रही है एक तरह से वह हमारी यह potential energy ठीक है और इसे हम कहते है weight into height जैसे potential energy का formula है weight into height मतलब mg edge ठीक है तो यह जो होगी position की जो energy होगी वह हमारी potential energy और जो movement की energy होगी move की energy वह होती है हमारी kinetic energy जैसे motion की energy sorry motion की energy kinetic energy और potential energy position की energy अब next topic के बार conservation of energy मतलब जो kinetic energy और potential energy दो तरह की energy थी इन दोनों का sum हमेशा constant रहता है तो हम यहां पे निख सकते है k e plus p e बराबर से constant k e means kinetic energy p e means potential energy और इतनों का sum it always remains constant तो energy जो है कभी भी create नहीं की जाती कभी भी खतम नहीं होती it cannot be created it cannot be destroyed it may be transfer from one from to another मतलब इसे से transfer किया जाता है एक जगे से दूसरी जगे में पर जो amount energy का वो हमेशा constant ही रहता है तो हम कह सकते है k e plus p e बराबर से constant जैसे यहां पर आप देख भी रहे हैं मतलब अगर k e बढ़ रहा है कभी और p e constant है कभी p e बढ़ रहा है तो k e constant होगे है मतलब कि यह जो दोनों का जो sum है ना वो हमेशा constant रहता है जैसे देखो यहां पर देखाए k e कि अत्तर सो जूल है राइट 7500 जूल और p e बराबर से इतना है जीरो पर इतना ला तो इन्हों का sum हमेशा constant रहता है कभी एक चीज़ बढ़ रही है कभी दूसरी बढ़ रही है कभी दोनों बराबर से बढ़ रही है पर total sum equal है conservation of energy is always constant तो एक बर बापिस revise कर देती हूं में देखे हमने क्या क्या पढ़ा है हमने इस chapter में भी तक voltage पढ़ा है potential difference पढ़ा है current पढ़ ली है work, power and energy यह पढ़ लिया और अब हम in short बापिस बता देते हैं कि voltage क्या था हमें amount of energy per charges right energy का जो amount है per charges वो क्या था हमारा voltage है ना जो energy जो charges का moment हो रहा है एक जगे से दूसरी जगे में उसमें energy लग रही है वो क्या था हमारी वो क्या था हमारा voltage और current के charges का flow है rate of charges flow तो जिसे हम कहते हैं ampere मलग q upon t और अब next topic हम जो पढ़ेंगे next class में वो होगा resistance resistance की definition में आपको बता रहते हैं पर इसको हम deep में next class में पढ़ेंगे resistance क्या है current का जो opposition है मतलब current को flow होने को oppose करना यह जो characteristic है यह कराती हमारी resistance मतलब current के flow होने को oppose करना तो opposition of current that is resistance और इसे measure किया जाता है ohm में और यह इसका symbol है इस तरह से यह जो बना हुआ है अब हम इसके जो next class में पढ़ेंगे कि कोई circuit है उसमें resistance कैसे combination में लगाता है series में या parallel में तो वो क्या circuits होते हैं कैसे उनको solve किया जाता है यह हम next class में पढ़ेंगे thank you